दोस्तों, जब भी हम गूगल Play Store से कोई भी बड़े से बड़ा गेम डाउनलोड करते हैं तो अक्सर दोस्तों आपने देखा होगा गेम आधा ही डाउनलोड होता है, लेकिन हमारे फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा है ये पूरा खत्म हो जाता है। 100% इंटरनेट डाटा यूज हो गया ऐसा मैसेज आ जाता है और गेम क्या हुआ, आधा ही डाउनलोड हुआ। मतलब कि इतना गुस्सा आता है ऐसे समय पर क्या ही बोले। इसीलिए दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैं आपको दो ऐसे ट्रिक बताने जा रहा हूं जो हमारे फ़ोन के अंदर दिए होते हैं, उसे अगर आप एक्टिवेट कर देना तो कम से कम इंटरनेट डाटा के अंदर आप कोई भी बड़े से बड़ा गेम आसानी से अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं और उसे खेल सकते हैं। समझ रहे हो, आपके फ़ोन का इंटरनेट डाटा पूरा खर्च भी नहीं होगा, गेम भी डाउनलोड हो जाएगा और आप उसे खेल भी पाएंगे और इंटरनेट डाटा भी बचेगा। सिर्फ आपको दो ट्रिक को अपने फ़ोन के अंदर एक्टिवेट करना है, फिर कितना भी बड़ा गेम आसानी से आप अपने फ़ोन के अंदर डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हैं उन दो ट्रिक के बारे में तो इस वीडियो को लाइक कर दो एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहो। तो आइए दोस्तों मैं आपको उन दोनों ट्रिक के बारे में बता देता हूं जिससे अगर आप अपने फ़ोन के अंदर एक्टिवेट कर लेते हैं उसके बाद कम से कम इंटरनेट के अंदर आसानी से आप बड़े से बड़ा जो गेम है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहला जो ट्रिक है उसे एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना होगा, अपने फ़ोन का जो मेन सेटिंग होता है इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। मेन सेटिंग के अंदर आप आएंगे तो यहाँ से दोस्तों आपको नीचे की तरफ चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग, इसे आपको ओपन करना है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शन, तो इसे आपको ओपन कर लेना है। इसके अंदर दोस्तों एक सेटिंग है जिसे आपको ऑन करना है। उसके बाद जो दूसरा ट्रिक है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसे ऑन करने के बाद दूसरा ट्रिक लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तो सबसे पहले यहाँ पर जो ट्रिक आपको ऑन करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ऑन क्या एक प्रकार से आपको इसे समझ लो बंद ही करना है। यहाँ पर वो सेटिंग दिया हुआ है, मैं आपको दिखा देता हूँ वो सेटिंग। यहाँ पर बहुत सारे सेटिंग होते हैं तो आपको ध्यान से सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं वो सेटिंग मिल चुका है, बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। अब ये जो सेटिंग होता है दोस्तों आपको पता नहीं है, ये आपके फ़ोन का पूरा का पूरा जो इंटरनेट डाटा है उसे सपरचट कर देता है, ख़त्म कर देता है, आपको भनक तक नहीं लगता। ये दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी अलग अलग ऐप है ना, उन्हें दोस्तों इतना ज़्यादा इंटरनेट कंज्यूम करने देता है जिसकी वजह से आपके फ़ोन का पूरा इंटरनेट डाटा खत्म हो जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों ये स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट होता है, तो यहाँ पर आपको इसे कर देना है नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर। इस पर अगर आप कर देते हैं तो समझ लीजिए आपके फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा ये यूज़ कर रहा था ना, वो पूरा का पूरा सेव होगा, खर्च होने का नाम नहीं लेगा, समझ रहे हो। तो इसे सबसे पहले आपको यहाँ से कर लेना है, ये पहला सेटिंग हो गया। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ दूसरा सेटिंग। तो दूसरा ट्रिक लगाने के लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन में ये एक छोटा सा ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस ऐप को कैसे आप डाउनलोड करेंगे वो सब मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बता दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको करना क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों हम इसे ओपन कर लेते हैं। इसे ओपन करेंगे, इस प्रकार से आपके सामने जो है इंटरफेस आएगा। तो इसे I agree के ऊपर क्लिक कर देना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये ऑफ रहेगा, तो इसे यहाँ पर आपको ऑन करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इंफॉर्मेशन लिखा हुआ आएगा, रीड कर सकते हैं। फिर आपको ओके करना है।
ठीक है, अब यहाँ पर वापस से आपको ओके करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर डोंट आस्क अगेन के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके कर देना है। अब यहाँ पर आपको एक परमिशन देना होगा ताकि यह एप्लीकेशन आपके फ़ोन में अच्छे से काम कर सके, ठीक है। जैसे आप परमिशन दे देते हैं, वापस से आप इसी एप्लीकेशन के अंदर आ जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर दोस्तों आपको ऐप्स करके एक ऑप्शन दिया हुआ है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करेंगे, अब आपके फ़ोन के अंदर जितने भी ऐप है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। सभी एप्लीकेशन यहाँ पर आ चुके हैं जो आपके फ़ोन के अंदर आपने डाउनलोड कर रखा है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, सभी एप्लीकेशन के सामने दोस्तों आप देखेंगे वाईफाई का और इंटरनेट डाटा का यहाँ पर एक आइकॉन बना हुआ है जो कि आप यहाँ पर लाइव देख सकते हैं। तो आपको दोस्तों करना क्या है, वन बाय वन करके वाईफाई को बंद करना है, फिर इंटरनेट डाटा ये जो दिया हुआ है इसे भी आपको यहाँ से बंद कर देना है। जैसे ये रेड में हो जाएगा तो समझ जाइए ये बंद हो गया। अब यही सेम चीज़ दोस्तों आपको सभी एप्लीकेशन के साथ करना है, जिसके साथ दोस्तों यहाँ पर मैं कर रहा हूँ, ठीक है। अब जैसे कि आप ये कर दोगे तो इसका बेनिफिट क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। ये जो अलग-अलग एप्लीकेशन आप यहाँ पर देख रहे हो, ये एप्लीकेशन दोस्तों आपके फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा है उसका एक भी MB खर्च नहीं कर पाएंगे जब भी दोस्तों आप कुछ डाउनलोड करेंगे। यानी कि अगर आप Play Store से कुछ डाउनलोड कर रहे हैं तो ये जो एप्लीकेशन आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में या फिर इधर उधर बहुत ज़्यादा जो इंटरनेट को कंज्यूम करते हैं, जिसकी वजह से इंटरनेट जल्दी ख़त्म हो जाता है और आपका डाउनलोड भी नहीं होता, तो वो चीज़ दोस्तों आपके साथ नहीं होगा। बस यहाँ पर आपको करना क्या है, अगर आप वाईफाई यूज़ करते हैं तो यहाँ पर वाईफाई आपको सबका बंद कर देना है। अगर आप दोस्तों इंटरनेट डाटा यूज़ करते हैं तो आपको ये जो डाटा दिया हुआ है इसे इस प्रकार से बंद करना है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। जैसे जैसे दोस्तों आप यहाँ पर डाटा बंद कर देंगे तो उसके बाद दोस्तों वह एप्लीकेशन आपके फ़ोन का जो इंटरनेट है उसे कंज्यूम नहीं कर पाएगा। जैसे दोस्तों आप ये सभी का बंद कर देते हैं, अभी तो यहाँ पर मैंने इतने एप्लीकेशन का बंद कर दिया है, आपको ये सभी का करना है, ठीक है। जितने भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर है ना, सबके साथ ये सेम चीज़ आपको अप्लाई करना है। उसके बाद आपको होम पेज पर आना है। अब दोस्तों जब भी आप अपना ये जो गूगल Play Store है, यहाँ से दोस्तों आप जो भी गेम हो गया, जैसे कि यहाँ पर हम सर्च कर लेते हैं BGMI, और BGMI को जब भी आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे तो ऐसे में दोस्तों होगा क्या, आपके फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा है ना वो पूरा का पूरा सिर्फ और सिर्फ इसी गेम के अंदर इस्तेमाल होगा। यानी कि जो अलग-अलग एप्लीकेशन, अलग-अलग सिस्टम, अलग-अलग जो आपके फ़ोन के अंदर प्रोसेसर हो गया, रैम हो गया, सब जो इंटरनेट आपका कंज्यूम कर रहे थे ना, वो चीज़ दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर नहीं होगा। यानी कि पूरा इंटरनेट आपका सिर्फ गेम डाउनलोड हो रहा है। अगर यहाँ पर 500 MB का गेम डाउनलोड हुआ है तो आपके फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा है वो सिर्फ और सिर्फ 500 MB ही खर्च होगा। नहीं तो पहले क्या होता है, 500 MB हमने डाउनलोड किया और 1000 MB जो है खत्म हो गया, 1 GB खत्म हो गया, पता ही नहीं चला भाई 500 गया कहाँ पर। 500 भाई आपके फ़ोन में जो अलग-अलग एप्लीकेशन है ना, इन्होंने ख़त्म कर दिया। तो वो चीज़ दोस्तों अगर आप नहीं चाहते हैं तो ये जो मैंने आपको यहाँ पर ट्रिक बताया है, ये चीज़ को आपको यहाँ पर अप्लाई करना है। मतलब कि पहले आपको जो बैकग्राउंड प्रोसेस का बताया है उसे बंद करना है, उसके बाद यहाँ पर आके सबका ये जो इंटरनेट है इसे बंद कर देना है। अगर आप इंटरनेट बंद कर देंगे तो चाहकर दोस्तों यह एप्लीकेशन आपके फ़ोन का इंटरनेट डाटा कंज्यूम नहीं कर पाएंगे। फिर जब भी दोस्तों आप Play Store से कोई भी गेम डाउनलोड करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपके फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा है वो गेम के डाउनलोड में ही खर्च होगा और कहीं पर भी खर्च नहीं होगा। तो इससे समझ गए दोस्तों, आप कम से कम इंटरनेट के अंदर आसानी से दोस्तों जो गेम है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। इधर उधर आपके फ़ोन का जो इंटरनेट डाटा खर्च होता था वो चीज़ दोस्तों आपके साथ नहीं होगा। अब बात करते हैं दोस्तों इस ऐप को कैसे आप डाउनलोड करेंगे। तो इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए दोस्तों गूगल Play Store को ओपन करना है, इंटरनेट गार्ड लिखकर सर्च करना है और यह एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। इसका नाम ही दोस्तों इंटरनेट गार्ड है। यह आपके फ़ोन का पूरा का पूरा जो इंटरनेट है उसे सेव करेगा और आसानी से दोस्तों कम से कम इंटरनेट में आप कोई भी चीज़ आसानी से डाउनलोड कर पाएंगे। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू दोस्तों, bye bye and take care.